urpay से urpay में पैसा ट्रांसफ़र kaise kare, आज की इस वीडियो के अंदर मैं आपको बताने वाला हूं। urpay से urpay में पैसा ट्रांसफ़र करने के लिए आपको अपने मोबाइल के अंदर urpay application को ओपन कर लेना है। इसके बाद आपको अपने urpay का पासकोड डालकर इसको लॉगिन कर लेना है। इसके बाद आपके सामने इस तरह का इंटरफेस आएगा। यहाँ पर आपको ट्रांसफ़र इसके ऊपर क्लिक कर देना है। इसके बाद वैलेट ट्रांसफ़र यहाँ पर क्लिक करना है। इसके बाद प्लस ऐड न्यू नंबर यहाँ पर क्लिक करना है। अब यहाँ पर आपको जिस urpay में आपको पैसा ट्रांसफ़र करना है उसका मोबाइल नंबर यहाँ पर डाल देना है। तो मुझे जैसे इस वाले मोबाइल के अंदर पैसा ट्रांसफ़र करना है तो इसका मोबाइल नंबर मैं यहाँ पर डाल देता हूँ। अब यहाँ पर हम इसको चेक कर लेते हैं इसके अंदर हमारा कितना बैलेंस है। तो जैसा आप देख सकते हैं यहाँ पर जीरो जीरो बैलेंस है। अब यहाँ पर मैं मोबाइल नंबर डाल देता हूँ। मोबाइल नंबर डालने के बाद यहाँ पर नीचे क्लिक करना है। इसके बाद कंफर्मेशन येस, आपको कितना पैसा ट्रांसफ़र करना है यहाँ पर। तो जैसे मुझे यहाँ पर दस रियाल ट्रांसफ़र करने हैं तो यहाँ पर मैं दस रियाल डाल दिया है। और इसके बाद नेक्स्ट, इसके बाद ट्रांसफ़र रीज़न यहाँ पर क्लिक करना है। और यहाँ पर अगर आपका यह पर्सनल है तो पर्सनल, और अगर आप किसी दोस्त को या अपनी फैमिली को इसको ट्रांसफ़र कर रहे हैं तो यहाँ पर ट्रांसफ़र टू फैमिली और फ्रेंड यहाँ पर मैं क्लिक कर देता हूँ। इसके बाद ये दोनों ऑप्शनल है, इसको आप डाल भी सकते हैं और छोड़ भी सकते हैं। इसके बाद नीचे नेक्स्ट के ऊपर क्लिक कर देना है। यहाँ पर पूरी डिटेल आपको देखने को मिल जाएगी। आपको नीचे चले जाना है और यहाँ पर कंफर्म इसके ऊपर क्लिक कर देना है। यहाँ पर इसकी फ़ीस जो है urpay से urpay जीरो फीस है इसकी। इसके बाद नीचे कंफर्म इसके ऊपर क्लिक कर देना है। अब जो भी मोबाइल आपके urpay में रजिस्टर्ड होगा उस पर एक कोड आएगा, वो आपको यहाँ पर डाल देना है। आप यहाँ पर देख सकते हैं हमारा पैसा जो है इसके अंदर आ चुका है और हमें मैसेज भी आ चुका है। यहाँ पर आप देख सकते हैं हमारा पैसा सक्सेसफुल ट्रांसफ़र हो चुका है। अगर आपको इसकी स्लिप किसी को शेयर करनी है तो यहाँ पर शेयर के ऊपर क्लिक करके व्हाट्सअप, ईमो और जीमेल के जरिए इसको
किसी के भी पास इसको शेयर कर सकते हैं।
आप यहाँ पर देख सकते हैं हमें urpay का जो है इधर मैसेज आ चुका है। इसमें यहाँ पर पैसा आने में थोड़ा सा टाइम लग जाता है, तो आपको टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है। कुछ टाइम के बाद आपका पैसा ट्रांसफ़र हो जाएगा। अगर आपको यह वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करके प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दें।